नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा सातवीं की जो किताब है, वसंत भाग दो, इस किताब में जो चौथा पाठ है, वह कविता है और उस कविता का नाम है कठपुतली। यह कविता कवि भवानी प्रसाद मिश्र इन्होंने लिखी है। इस कविता का एक पद हमने पहले वीडियो में देखा है। अगले जो दो पद है, उसके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो कवि भवानी प्रसाद मिश्र इन्होंने पहले पद में हमें बताया था कि जो कठपुतलियाँ हैं, वो क्या करती है? विद्रोह करती है। क्या करती है? तो विद्रोह करती है और वो स्वतंत्रता, यानी कि आज़ादी के लिए, स्वतंत्रता के लिए क्या करती है? उन्हें जो जिस धागों से बाँध दिया गया है या जिन धागों से बंधी हुई है, उन धागों को तोड़ने की बात करती है। और इस पद के सहारे कवि भवानी प्रसाद मिश्र कठपुतली के मन में जो भाव दिखाई देते हैं, उस भाव को हमारे सामने रखने की कोशिश की गई। यानी कि वह कठपुतली उन्हें स्वतंत्रता, आज़ादी देने के लिए, वो धागों से मुक्त होने के लिए हमें बताती है। और वो कहती है कि मैं इन धागों से क्या हूँ, परेशान हो गई हूँ। और ये धागे मेरे कैसे रहते हैं, आगे पीछे रहते हैं। तो क्या करो, इन धागों को तोड़ दो और इनके बंधनों से मुझे मुक्त करो। तो इसी प्रकार पहले पद में कवि भवानी प्रसाद मिश्र इन्होंने कठपुतली के मन में जो भाव थे वो दर्शाए थे। आगे हमें जो दूसरा पद है उस पद के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है। तो पहले हम इस पद का पठन करेंगे। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद हुए। क्या बोली? सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। यानी कि इस पद के द्वारा कवि भवानी प्रसाद मिश्र हमें बताना चाहते हैं कि जिस प्रकार पहले पद में एक कठपुतली क्या करती है, विद्रोह कर देती है और खुद को आज़ाद कराने की कोशिश करती है। तो उस पहले कठपुतली की तरह और जो कठपुतलियाँ हैं, है ना, तो वो और कठपुतलियाँ भी अपने आप को स्वतंत्रता या आज़ाद कराने की मांग करती है। जैसे कि इस चित्र में आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पाँच कठपुतलियाँ है। तो एक कठपुतली जब आज़ादी की बात करती है, स्वतंत्रता की बात करती है, उन धागों को तोड़ने की बात करती है, तो उसके साथ रहने वाली जो और कठपुतलियाँ है वो भी क्या करती है, अपने को भी इस बंधन से मुक्त कराने की कोशिश करती है, या हमें भी उसी तरह स्वतंत्रता दे दो, आज़ादी दे दो, ऐसी बात वो कहती है। यानी कि कवि यही कहना चाहता है कि एक कठपुतली की तरह उसके साथ रहने वाले और भी कठपुतलियाँ क्या करती है, स्वतंत्रता की बात कहती। जैसे कि कभी-कभी जब पीटी का लेक्चर होता है या पीटी का क्लास होता है, तो कोई तो एक छात्र क्या करता है कि हमें पीटी के लिए ले चलिए ऐसे कहता है, तो उसके साथ साथ और भी छात्र क्या कहते हैं कि हमें पीटी के लिए जाना है, ऐसे कहते हैं। उसी प्रकार जब एक कठपुतली स्वतंत्रता की बात करती है, आज़ादी की बात करती है, तो उसके साथ दूसरी कठपुतलियाँ भी अपने मन के भाव, अपने मन में आने वाले विचार, यानी कि स्वतंत्रता के विचार, आज़ादी के विचार वो क्या करती है, सामने रखती है। और कवि भवानी प्रसाद मिश्र हमें यह बताने चाहते हैं कि जिस प्रकार पहले कठपुतली के मन में भाव आते हैं, उसी प्रकार के भाव अन्य कठपुतली के मन में भी आते हैं। और ये इस पहले दो लाइन में बताए गए, यानी कि जब पहली कठपुतली बोलती है तो उसके साथ साथ जो और कठपुतली आए वो भी उस स्वतंत्रता की मांग करती है। आगे वो कहते कि बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। मन के छंद छुए मतलब यानी कि अपना मनपसंद काम करके बहुत दिन हुए हैं, यानी कि मेरे मनपसंद काम मैंने अभी तक नहीं किया है। जैसे कि किसी को खेलने का छंद होता है, या किसी को खेलना पसंद होता है, या किसी को दौड़ना पसंद होता है, किसी को अध्ययन करना पसंद होता है। तो ये पसंदीदा का जो काम होता है वो काम करने के लिए हमें आज़ादी दे दो, हमें स्वतंत्रता दे दो, और हमारे मनपसंद का जो काम है वो काम करके बहुत दिन हुए हैं, ऐसे ये कठपुतलियाँ कहती है। यानी कि हमें आज तक आज़ादी नहीं मिली है, हमें आज तक स्वतंत्रता नहीं मिली है, तो इसीलिए हमें अपने मन से जीने के लिए, स्वतंत्रता से जीने के लिए हमें क्या कर दो, इन बंधन से मुक्त करा दो। ऐसे और भी जो कठपुतलियाँ है वो कहती है, बताती है। यानी कि कवि भवानी प्रसाद मिश्र दूसरे पद के द्वारा हमें यही बताना चाहते हैं कि एक कठपुतली के साथ साथ जो और कठपुतलियाँ है वो भी अपने मन के विचार इस पद के द्वारा सामने रखने की कोशिश करते। हम अभी तीसरा पद देखते हैं, पहले हम उसका पठन करते हैं। मगर पहले कठपुतली सोचने लगी, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। यानी कि तीसरे पद में क्या होता है कि पहले पद में जो पहली कठपुतली अपने विचार बताती है, यानी कि वो स्वतंत्रता की मांग करती है, आज़ादी की मांग करती है, तो जब दूसरी कठपुतलियाँ भी उसके साथ उसके हाँ में हाँ मिलाती है, वो भी स्वतंत्रता की मांग करती है, तो पहले कठपुतली के मन में ये विचार आने लगती है, वो सोचने लगती है कि मेरे मन में जो विचार आए हैं वो सही है या गलत है, मैंने जो स्वतंत्रता की मांग की है वो सही है या गलत है। ऐसे विचार पहले कठपुतली के मन में आते हैं और वो क्या करने लगती है, सोचने लगती है। और क्या सोचती है कि ये मैंने स्वतंत्रता मांगी है, ये सही है क्या, मैं स्वतंत्रता से जी सकती हूँ क्या, या इन सभी कठपुतलियों को स्वतंत्रता दी, आज़ादी दी, तो इनकी जिम्मेदारी किसके ऊपर आएगी, मेरे ऊपर आएगी। और वो जिम्मेदारी मैं क्या कर सकती हूँ, यानी कि संभल सकती हूँ क्या, वो या उस जिम्मेदारी के लिए मैं लायक हूँ क्या। ऐसे विचार ये पहले कठपुतली के मन में आती है और वो कठपुतली क्या करने लगती है, मन में सोचने लगती है। और वो सोचती है यदि हमें आज़ादी मिली, स्वतंत्रता मिली, तो हम अपने पैर पर खड़े रह सकते हैं क्या? तो नहीं। आपको भी मालूम है कि यदि ये इस कठपुतली को खड़ा किया तो ये खड़ी नहीं रह सकती, क्योंकि इसके पैर में कोई जान नहीं है। यानी कि इसी प्रकार कवि इस कविता के द्वारा कवि भवानी प्रसाद मिश्र यही कहते हैं कि जिस प्रकार एक पहली कठपुतली आज़ादी की मांग करती है, स्वतंत्रता की मांग करती है, तो वो अपने साथ साथ उनके साथ रहने वाली दूसरी कठपुतलियाँ भी क्या करती है, आज़ादी की मांग करती है। आपको मालूम होगा कि भारत के ऊपर अंग्रेज़ों का शासन था, वो हमारे भारत देश पर क्या कर रहे थे? राज्य कर रहे थे। और इसी कारण हमने क्या किया? अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत की। हमें आज़ादी पाने के लिए अपने प्राणों का बलिदान किया, अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। उसी प्रकार और एक एक इंसान ने किया है क्या? नहीं। तो भारत के जो जो सभी लोग थे वो अपनी तरह से प्रयास कर रहे थे स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए। लेकिन जब कठपुतली अपनी स्वतंत्रता की बात करती है तो उसके साथ होने वाले और भी कठपुतलियाँ क्या करती है? स्वतंत्रता की बात करती है। लेकिन इस पहले कठपुतली के मन में जब अंत में विचार आते हैं कि इन्हें स्वतंत्रता दी गई तो उन स्वतंत्रता की जिम्मेदारी मेरे ऊपर आएगी और वो मैं संभाल नहीं सकती, इसीलिए मुझे इसी बंधन में रहना होगा। इस प्रकार का आशय कवि भवानी प्रसाद मिश्र इन्होंने इस कविता के माध्यम से हमारे सामने रखने की कोशिश की गई। छात्रों, आपको कोई आशंका हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।